बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास सिक्स जुग्राफिया, बाब नंबर चार, चट्टाने का लॉन्ग क्वेश्चन। इधर आपका फोर लिखा हुआ है, लेकिन जैसे कि हम जानते हैं ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका टू बनता है चैप्टर के लिहाज से, तो इसे लॉन्ग क्वेश्चन फोर भी कह सकते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन टू भी कह सकते हैं। आए सवाल देखते हैं। तहदार चट्टानों पर तफसीली नोट तहरीर करें। पेज नंबर 55 पे ये क्वेश्चन है, तहदार चट्टानों पर तफसीली नोट तहरीर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहदार चट्टानें पेज नंबर 48 पे देखें, यहाँ से निशान लगाएं। तहदार चट्टानें, जो चट्टानें सतह ज़मीन के नज़दीक या बाहर बनती हैं वो जल्द ही टूट फूट का शिकार हो जाती हैं। सूरज की हरारत, बारिश के अलावा हवा, दरिया और ग्लेशियर चट्टानों को तोड़ना शुरू कर देते हैं और टूटे हुए चट्टानी ज़र्रात को अपने साथ बहा कर ले जाते हैं और दूर दराज इलाकों में तह दर तह बिछा देते हैं। जब लंबे अरसे तक ये अमल जारी रहता है तो ऊपर वाली तहों पर बोझ की वजह से नीचे वाली तहें आपस में पेवस्त हो जाती हैं और सख्त होकर चट्टान की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। ऐसी चट्टानों को तहदार चट्टानें कहते हैं। तहदार चट्टानों की इकसाम। बनने के अमल के पेश नज़र तहदार चट्टानों की तीन इकसाम हैं: मैकानिकी चट्टानें, कीमियावी चट्टानें, नामियाती चट्टानें। मैकानिकी चट्टानें, हवा, दरिया और ग्लेशियर मुख्तलिफ अंदाज में चट्टानों को तोड़ते हैं और इस टूटे हुए मवाद को अपने साथ मुंतकिल करके किसी जगह तह दर तह बिछा देते हैं। इस तरह जो चट्टानें बनती हैं इन्हें मैकानिकी तरीके से बनी चट्टानें कहते हैं। मिसाल के तौर पर नेक्स्ट पेज पे देखें, रेत का पत्थर, शेल और कंकरीले। पाकिस्तान में ये चट्टानें शुमाली इलाका जात और सतह मुर्तफ़ा पोटोहार में बकसरत पाई जाती हैं। कीमियावी चट्टानें सतह ज़मीन पर मौजूद पानी में मुख्तलिफ़ किस्म की नमकियात शामिल होती हैं। जब ये पानी अमले तबखीर के ज़रिए बुखारात बनकर हवा में शामिल हो जाता है तो नमक की तहें पीछे छोड़ जाता है जो सख्त होकर चट्टान बन जाती हैं। ऐसी चट्टानों की कीमियावी चट्टानें कहते हैं। मसलन चट्टानी नमक, जिप्सम और डोलोमाइट वगैरह। लॉन्ग क्वेश्चन फोर कंप्लीट हो गया, इसे आपने लिखना और याद करना है।